प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देश के पहले प्रधानमंत्री नेहरू से इतनी नफरत क्यों है? आखिर इतनी नफरत क्यों है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बार बार उसका परिचय देते हैं? आप जानते हैं ताजा खबर क्या है? दिल्ली के तीन मूर्ति हाउस में अब तक एक संग्रहालय और एक लाइब्रेरी था जिसका नाम था jawaharlal nehru संग्रहालय और लाइब्रेरी। अब उसका नाम बदल दिया गया है, उसका नाम है अब प्रधानमंत्री संग्रहालय और लाइब्रेरी। हालांकि मैं आपको बता दूं कि देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसकी जो वजह बताई है वो बहुत खूबसूरत है आगे जाकर, मगर यह सामान्य खबर नहीं है दोस्तों। आरएसएस और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में देश के पहले प्रधानमंत्री के लिए जो नफरत है वो आज मैं प्रमाणित करने जा रहा हूं। मैं आपको यह बताने जा रहा हूं कि तीन मूर्ति भवन को लेकर जो फैसला लिया गया है वो सामान्य फैसला नहीं है, क्योंकि नेहरू को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नफरत बार-बार झलकती है। और न सिर्फ उनकी अपनी नफरत बल्कि अपने पालतू पत्रकारों के जरिए नेहरू के खिलाफ बाकायदा एक टूल किट चलाया जाता है जो प्रमाण के साथ आज मैं पेश करने वाला हूं। सबसे पहले दोस्तों सुनिए, देश में महंगाई के लिए, जी हां, महंगाई का समाधान क्या हो यह तो ना निर्मला सीतारमन को आता है ना देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। अब महंगाई के लिए किस तरह से देश के पहले प्रधानमंत्री को लपेटा जाए, मुलाहिजा फरमाइए।
कभी-कभी कोरिया में लड़ाई भी हमें प्रभावित करती है, इसके चलते वस्तुओं की कीमतें बढ़ जाती हैं और यह हमारे नियंत्रण से भी बाहर हो जाती है। देश के सामने देश का पहला प्रधानमंत्री हाथ ऊपर कर देता है, हाथ ऊपर कर देता है। आगे क्या कहते हैं देखो जी, आपके काम की बात है। आगे कहते हैं पंडित नेहरू जी, आगे कहते हैं अगर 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 अमेरिका में भी कुछ हो जाता है तो इसका असर भी वस्तुओं की कीमत पर पड़ता है। सोचिए सोचिए, तब महंगाई की समस्या कितनी गंभीर थी कि नेहरू जी को लाल किले से देश के सामने हाथ ऊपर करने पड़े थे।
अब आप बताइए दोस्तों, देश के पहले प्रधानमंत्री नेहरू का निधन हुआ था 1964 में। आज हम 2023 में हैं। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, इतने सालों बाद आपसे महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही तो आप दोष किसको दे रहे हैं? आप देश के पहले प्रधानमंत्री नेहरू को इसका दोष दे रहे हैं। बात वहां नहीं रुकती। नेहरू के लिए इनके मन में नफरत कूट कूट कर भरी हुई है और मैं आपको प्रधानमंत्री का एक निहायत ही शर्मनाक बयान सुनाना चाहता हूं जो उन्होंने संसद में दिया था। और यहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भाषा एक प्रधानमंत्री की तो बिल्कुल भी नहीं है। उन्होंने यह तक कहा संसद के अंदर कि गांधी परिवार के जो लोग हैं वो नेहरू सरनेम क्यों नहीं लगाते। मुलाहिजा फरमाइए, क्या कहा था प्रधानमंत्री ने?
आश्चर्य होता है कि चलो भाई, हमसे कभी छूट जाता होगा नेहरू जी का नाम और छूट जाता होता होगा, हम ठीक भी कर लेंगे क्योंकि वो देश के पहले प्रधानमंत्री थे। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आता है कि उनकी पीढ़ी का कोई व्यक्ति नेहरू सरनेम रखने से डरता क्यों है?
प्रधानमंत्री शायद ये भूल गए कि इंदिरा गांधी की शादी जो है वो फिरोज गांधी से हुई थी और फिरोज गांधी से शादी होने के बाद जाहिर सी बात है सरनेम जो है बच्चे उन्हीं का अडॉप्ट करेंगे, यानी फिरोज गांधी के बेटे राजीव गांधी, राजीव गांधी के बेटे rahul gandhi, राजीव गांधी के भाई संजय गांधी, संजय गांधी के बेटे वरुण गांधी। सीधी सी बात है। मगर चूंकि नेहरू के लिए आपको अपनी नफरत को बताना है तो यह किया जा रहा है। और जैसे मैंने कहा ना दोस्तों, मुद्दा सिर्फ यह नहीं है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोई मौका नहीं छोड़ते नेहरू के प्रति अपनी नफरत को जतलाने के लिए। बाकायदा हर महीने एक टूल किट काम करता है आरएसएस का, प्रधानमंत्री कार्यालय का और स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कि नेहरू को बदनाम किया जाए, हर मुद्दे पर बदनाम किया जाए। और एक एक करके मैं आपको बतलाने वाला हूं किस तरह से काम होता है सबूत के साथ। सबसे पहले देखिए, क्या गोडसे की फांसी रुकवाना चाहते थे अंबेडकर? क्या गांधी की हत्या में सावरकर को फंसाना चाहते थे नेहरू? यहां पर यह पत्रकार जो है देश के पहले आतंकवादी यानी गोडसे के पक्ष में कहीं ना कहीं जो है अंबेडकर का सहारा ले रहा है और गाली किसे दे रहा है? देश के पहले प्रधानमंत्री नेहरू को। मैंने कहा ना टूल किट। आगे देखिए, कश्मीर भारत में मिल रहा था, नेहरू के मन में क्या चल रहा था? कश्मीर मसले पर नेहरू की नीति का पूरा विश्लेषण। कंपनियों को फायदा पहुंचाने के लिए शुरुआत नेहरू ने की। rahul gandhi सावरकर के अपमान से क्या हासिल करेंगे? नेहरू और सावरकर में कौन वीर? नेहरू की भूल, तिब्बत पर अवैध कब्जा कबूल, चीन पर नेहरू की नीति नासूर बन गई। भगत सिंह के साथ असेंबली हॉल में बम फेंकने वाले बटुकेश्वर दत्त के साथ आजाद भारत में अन्याय, जबकि जेल में नेहरू को हर तरह की सुविधा मिलती थी। ये मत सोचिए दोस्तों कि मैं मिसाल आपको सिर्फ एक पत्रकार की दे रहा हूं जिसने तिहाड़ जेल में पत्रकारिता का नाम रोशन किया था।
जिसकी कई सेल्फीज आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ देखते हैं। आगे मुलायजा फरमाइए। जी न्यूज, नेहरू की गलती की सजा भुगत रहा है देश। क्या कह रहा हूं मैं आपसे? बाकायदा एक टूल किट काम करता है जिसमें नेहरू पर निशाना साधना होता है। आगे देखिए, मोदी युग वर्सेस नेहरू युग, धर्म निरपेक्षता वर्सेस सांस्कृतिक क्रांति। जो गलती मणिशंकर ने, अब यह पत्रकार कौन है दोस्तों, दंगा भड़काने को लेकर इस पर केस दर्ज है, कायदे से इसको जेल में होना चाहिए था। क्या कह रहा है सुनिए। जो गलती मणिशंकर ने पाकिस्तान जाकर भारत के लोकतंत्र की सुपारी देते हुए मोदी को हटाने के लिए पाकिस्तान की मदद मांगी थी, जो गलती नेहरू ने कश्मीर को यूएन ले जाकर भारत के अंदरूनी मामले में विदेशी दखल वाली की थी, क्या वही गलती आज rahul gandhi दोहरा रहे हैं? जबकि आप जानते हैं rahul gandhi ने महज लंदन, कैम्ब्रिज और अमेरिका में भारतीय लोकतंत्र पर टिप्पणी की थी, मगर यहां पर आप देख रहे हैं किस तरह से उसकी तुलना नेहरू, सावरकर, तमाम चीजों से किया जा रहा है। मैंने कहा ना, बाकायदा एक टूल किट काम कर रहा है दोस्तों। उन्नीस सौ बासठ में अगर नेहरू देश के सेना प्रमुख जनरल थिमैया की बात मान लेते तो इतिहास कुछ और होता। फिर मुकेश अंबानी की न्यूज चैनल की कुछ और मिसालें। नेहरू के कैंपस में मोदी का अपमान, चाय वाला जीता चुनाव, नेहरू का कैसा योगदान। कश्मीर पर शाह ने करवाया congress का सच से सामना। लॉकडाउन की लड़ाई, दोस्तों लॉकडाउन में भी ये लोग नेहरू को घसीट कर ले आए। लॉकडाउन की लड़ाई नेहरू राजीव पर आई। तो आपने देखा दोस्तों किस तरह से नेहरू के खिलाफ चौबीसों घंटे बारह महीने एक टूल किट काम कर रहा होता है। अभी जो तमाम मैंने आपको न्यूज शोज दिखाई है, इसकी तुलना कीजिए प्रधानमंत्री के स्वरों में, उनके लहजे में नेहरू के प्रति जो उनकी नफरत है। वो दोनों बयान जो मैंने आपको सुनाए हैं वो चुनिंदा बयान है दोस्तों। मैं आपको ढेरों बयान दिखा सकता हूं जो नेहरू के खिलाफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिए, मगर आपके जहन में सवाल होगा कि आखिर क्यों? उसकी वजह बहुत साफ है। गांधी परिवार में सिर्फ दो ऐसे चेहरे हैं जिन्होंने आरएसएस के साथ कभी कोई समझौता नहीं किया। जो लोग हिंदू धर्म के नाम पर नफरत फैलाते हैं उनके साथ कभी समझौता नहीं किया, नेहरू और rahul gandhi. अब जाहिर सी बात है नेहरू के खिलाफ इनकी नफरत जो है वो सातवें आसमान पर है, और यही वजह है कि rahul gandhi को बर्बाद, उन्हें खत्म करने की कोशिश लगातार की जा रही है। उनकी सांसदी चली जाती है, उन्हें दो साल की सजा मिलती है, उन्हें घर से निकाल दिया जाता है, और दूसरी तरफ बृजभूषण शरण सिंह पर आंच तक नहीं आती।
यही वजह है कि चाहे देश के पहले प्रधानमंत्री नेहरू हों या rahul gandhi हों, वो लगातार निशाने पर रहते हैं। और ये जो ताजा प्रकरण हुआ है उस पर congress ने उग्र तेवर अपनाए हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे क्या कह रहे हैं और जेपी नड्डा ने क्या पलटवार किया आपकी स्क्रीन पर। और मैं आपको यह भी बतलाने वाला हूं कि आखिर क्या कारण बताया नाम बदलने का भी। सबसे पहले मल्लिकार्जुन खड़गे ने करारा प्रहार किया दोस्तों। जिनका कोई इतिहास ही नहीं है वो दूसरों के इतिहास को मिटाने चले हैं। nehru memorial museum और लाइब्रेरी का नाम बदलने के कुत्सित प्रयास से आधुनिक भारत के शिल्पकार वह लोकतंत्र के निर्भीक प्रहरी पंडित jawaharlal nehru की शख्सियत को कम नहीं किया जा सकता। इससे केवल बीजेपी आरएसएस की ओछी मानसिकता और तानाशाही रवैये का परिचय मिलता है। मोदी सरकार की बौनी सोच हिंद के जवाहर का भारत के प्रति विशालकाय योगदान कम नहीं कर सकती। अब इसके जवाब में जेपी नड्डा क्या कह रहे हैं आपकी स्क्रीन पर। एक साधारण तथ्य को स्वीकार करने में असमर्थ हैं कि एक वंश से परे ऐसे नेता हैं जिन्होंने हमारे देश की सेवा और इसका निर्माण किया है। प्रधानमंत्री संग्रहालय राजनीति से परे एक प्रयास है और congress के पास इसे महसूस करने के लिए दृष्टि की कमी है। मगर मैं जेपी नड्डा साहब से एक सवाल पूछना चाहता हूं। जब नई संसद का उद्घाटन हो रहा था तब फोकस किस पे था बताइए ना। राष्ट्रपति तक को नहीं बुलाया गया था, उपराष्ट्रपति को नहीं बुलाया गया था, उसका उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किया था। देश की संवैधानिक मान्यताओं की धज्जियाँ उड़ाते हुए सिर्फ प्रधानमंत्री का नाम सुनाई दे रहा था। यहां तक कि संसद के अंदर मोदी मोदी के नारे लगाए जा रहे थे। आपके एक मंत्री हैं प्रहलाद जोशी, जब प्रधानमंत्री साष्टांग हुए थे सेंगोल के सामने, तब उन्होंने महाराजा शब्द का इस्तेमाल किया था। तो जब आप ये कहते हैं ना कि भाई नेहरू के परे भी और प्रधानमंत्री, माफ कीजिएगा नड्डा साहब, आपकी डिक्शनरी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा कोई इस देश का प्रधानमंत्री नहीं है। आपकी नजर में अटल बिहारी वाजपेयी के भी कोई मायने नहीं है। जिस तरह से आपने देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का अपमान किया था संसद के उद्घाटन में उन्हें न बुलाकर, इसलिए आपके मुंह से यह शोभा नहीं देता जब आप ये कहते हैं कि देश में अन्य प्रधानमंत्री भी हैं। मैं आपको बतलाने वाला हूं दोस्तों कि इन्हें नेहरू से दिक्कत क्या है। जैसे पहली वजह मैंने आपको बताई कि नेहरू हमेशा से ही आरएसएस के खिलाफ थे, बात वहां नहीं रुकती।
आरएसएस वो संगठन है दोस्तों जिसने बावन साल तक अपने मुख्यालय में तिरंगा नहीं फहराया। आरएसएस और हिंदू महासभा वो संगठन हैं जिनके तार जुड़े थे महात्मा गांधी की हत्या में। गोडसे के पीछे एक पूरा प्रचार तंत्र है जिसमें आरएसएस, बीजेपी तमाम लोग शामिल हैं। आज भी भाजपा के कई सांसद गोडसे को हीरो मानते हैं और गांधी को खलनायक। ऐसे आरएसएस के खिलाफ नेहरू थे। वो आरएसएस जो भारत छोड़ो आंदोलन से दूर रहा, वो आरएसएस जिसने जिन्ना के साथ बंगाल और सिंध में सरकार बनाई, क्या वो आरएसएस आज की तारीख में नेहरू पर उंगली उठाएगा? जिस आरएसएस ने हमारे तिरंगे का अपमान किया, उसको स्थान नहीं दिया अपने दफ्तर में, वो आरएसएस या वो भारतीय जनता पार्टी जो है वो देश के पहले प्रधानमंत्री नेहरू पर सवाल उठाएगा। इसीलिए जो काम आपने तीन मूर्ति भवन में किया है वो एक सामान्य काम नहीं। हालांकि मैं आपको बतलाना चाहता हूं कि राजनाथ सिंह ने क्या कहा है आपके स्क्रीन पर। संस्कृति मंत्रालय ने कहा कि राजनाथ सिंह ने नाम में बदलाव के प्रस्ताव का स्वागत किया, क्योंकि अपने नए रूप में संस्थान jawaharlal nehru से लेकर प्रधानमंत्री मोदी तक सभी प्रधानमंत्रियों के योगदान को दर्शाता है और यह भी दर्शाता है कि प्रधानमंत्रियों ने अपने समय की चुनौतियों का कैसे जवाब दिया। आगे सुनिए, उन्होंने प्रधानमंत्रित्व को एक संस्था बताया और पूर्व प्रधानमंत्रियों की यात्रा की तुलना इंद्रधनुष के रंगों से की। रक्षा मंत्री ने क्या कहा? रक्षा मंत्री ने कहा कि इंद्रधनुष को सुंदर बनाने के लिए उसके सभी रंगों का आनुपातिक रूप से प्रतिनिधित्व होना चाहिए। अब जिस संग्रहालय या जिस लाइब्रेरी का नाम था नेहरू संग्रहालय और लाइब्रेरी, उसका नाम कर दिया गया है प्रधानमंत्री संग्रहालय और लाइब्रेरी। तर्क यह दिया जा रहा है कि भाई प्रधानमंत्री का जो पद है वो इंद्रधनुष के रंगों की तरह है और सभी प्रधानमंत्रियों का योगदान है। बहुत ही वाजिब बात यहां कही जा रही है, मगर हकीकत यह है दोस्तों कि मौजूदा भारतीय जनता पार्टी के लिए मौजूदा प्रधानमंत्री के अलावा इस देश का कोई प्रधानमंत्री नहीं है। उनके लिए महानता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से शुरू होकर वहीं पर आकर खत्म हो जाती है। मैंने आपको बताया संसद के अंदर, यह भूल जाइए, मोटेरा में स्टेडियम का नाम बदलकर नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया, वो स्टेडियम जिसका नाम था सरदार पटेल। यानी कि बीजेपी की निगाह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कद यहां है और सरदार पटेल का यहां। तभी जो स्टेडियम जिसका नाम सरदार पटेल स्टेडियम था उसे बदलकर नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया।
इस बात से क्या भारतीय जनता मुंह मोड़ सकती है? इसीलिए जो नेहरू को लेकर आपने काम किया वो सामान्य काम नहीं है। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार। स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिए। बहुत आसान है दोस्तों, इस ज्वाइन बटन को दबाइए और आपके सामने आएंगे ये तीन विकल्प, इनमें से एक चुनिए और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिए।